हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग विलयन चैप्टर के कुछ महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्न करने वाले हैं। जैसा कि आप लोगों को कमेंट था सर कि विलयन चैप्टर के न्यूमेरिकल करवा दीजिए, विलयन चैप्टर के आंकिक प्रश्न करवा दीजिए, तो उसी को लेकर हम आज इस वीडियो को बना रहे हैं, जिसमें हम विलयन चैप्टर के कुछ महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्न की बात करने वाले हैं जो हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। देखिए, किसी भी न्यूमेरिकल को करने से पहले सबसे बड़ी चीज़ होती है कि आपको उसका सूत्र पता होना चाहिए। मेरे भाई, आप उस क्वेश्चन को तब तक नहीं कर सकते हैं जब तक आपको उसका सूत्र नहीं पता हो, क्योंकि फार्मूला ही इंपॉर्टेंट होता है। फिर आपको चीज़ों को समझना, अच्छे से प्रैक्टिस करना है और चीज़ें अपने आप क्लियर हो जाती हैं। तो उसी को देखते हुए हमने पहले कुछ महत्वपूर्ण सूत्र लिखे हैं जिन पर बेस्ड मैं आपको अभी क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बिल्कुल अच्छे से फोकस करके देखना है ताकि चीज़ें अभी की अभी क्लियर हो जाएं। और अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। देखिए भाई, सबसे पहले बात करने वाले हैं मोलरता क्या होती है। अरे भाई, मोलरता से आपके क्वेश्चन पूछा जाता है कि मोलरता ज्ञात करना है विलयन की। तो मोलरता होता क्या है? विलेय के मोलों की संख्या, विलेय के मोलों की संख्या और बटे में आता है विलयन का जो आयतन होगा वो लीटर में होगा। अब आपको एक बेसिक चीजें पता होंगी कि विलेय क्या होता है, विलयन क्या होता है और विलेयक क्या होता है। विलयन होता है जिसमें विलेय और विलायक दोनों ऐड हो, ठीक, या आप ऐसे कह सकते हैं कि विलेय तथा विलायक के मिलने से विलयन बनता है। सिंपल सी बात है, विलेय प्लस विलायक इज इक्वल टू किसके? विलयन के। अब बात आती है कि विलेय क्या होता है। तो विलेय हमारा वो होता है भाई जो विलयन में अपेक्षाकृत कम हो। विलेय वो होता है जो विलयन में अपेक्षाकृत कम हो। किसके अपेक्षाकृत? विलायक के, क्योंकि विलायक हमेशा ज्यादा होगा विलेय से, तो विलेय कम होता है और विलायक ज्यादा होता है, और दोनों को मिला दे तो कुल मिलाकर बन जाता है विलयन, ठीक है ना। देखिए, तो मोलरता क्या होती है? मोलरता होती है विलेय के मोलों की संख्या बटे में विलयन का आयतन चाहिए लीटर में। अब ये मोल क्या है? तो मोल अगर किसी का भी आपको निकालना है, चाहे वो विलेय हो चाहे विलायक हो, अगर किसी का भी आपको मोल निकालना है तो मोल के लिए आप उसी का ग्राम भार को, उसी के ग्राम भार को उसके अणुभार से गुणा कर देते हैं, उसी के ग्राम भार को उसके अणुभार से भाग कर देते हैं, तो हम यहाँ से इसके मोल निकाल सकते हैं। तो जब आपको मोल निकालना हो तो ग्राम भार बटे अणुभार हो जाता है। तीसरा आता है कि मोलरता किसे कहते हैं, मोललता किसे कहते हैं। देखिए, मोलरता अलग चीज है, मोललता अलग चीज है। मोललता क्या होता है? विलेय के मोल की संख्या और बटे में विलायक का भार किलोग्राम में, विलायक का भार किलोग्राम में। आपको सीधा सीधा यहाँ पे डिफरेंस दिख रहा होगा, यहाँ विलयन का आयतन लीटर में लेते हैं और यहाँ पर विलायक का जो भार होता है वो किलोग्राम में लेते हैं। सेम मोल की संख्या फिर आपको निकालना पड़ेगा ग्राम भार बटे भार से।
थर्ड फार्मूला है जहां से क्वेश्चन ज्यादा बनने के चांस होते हैं कि मोल प्रभाज किसे कहते हैं सर। मोल प्रभाज या मोल अंश के नाम से पूछा जाता है। मोल प्रभाज क्या होता है, तो घटक के मोल की संख्या, जो भी जिस अवयव का आपको मोल प्रभाज निकालना है उसके मोलों की संख्या बटे में आएगा विलयन में उपस्थित कुल मोल। अब विलयन में आपको पता है दो लोग होते हैं, एक तो हमारा विलेय होता है, दूसरा हमारा विलायक होता है। तो दोनों के मोल को निकालना है और उनका योग कर देना, उसको हम बटे में रखेंगे। देखिए जिसका आपसे पूछा जाए कि इसके मोल की संख्या ज्ञात कीजिए या मोल प्रभाज ज्ञात कीजिए, उसको आप उसके मोल की संख्या को ऊपर रखेंगे और नीचे विलयन में उपस्थित कुल मोल यानी विलेय प्लस विलायक के मोल की संख्या। तो इस तरह से इन फार्मूलों को यूज करके आप किसी भी क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं। अब इन पर बेस्ड मैं आपको क्वेश्चन करवाने वाला हूं, तब तक आप फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा और फिर मैं आपको न्यूमेरिकल करवाता हूं। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं करवाने वाला हूं। देखिए भाई, हमारे को पहला क्वेश्चन दे रखा है कि 15 ग्राम पोटेशियम क्लोराइड है। 15 ग्राम क्या है, पोटेशियम क्लोराइड को 1 लीटर जल में घोला गया है। 15 ग्राम पोटेशियम क्लोराइड को 1 लीटर जल में घोला गया, तो हमसे पूछ रखा विलयन की मोलरता की गणना कीजिए। देखिए विलयन की मोलरता जब भी आपको निकालना है, अभी हमने आपको फार्मूला कराया है कि पहले आपको विलेय चेक करना पड़ेगा, विलेय कौन है। तो देखिए क्वेश्चन को पढ़ के आपको लग रहा होगा कि 15 ग्राम पोटेशियम क्लोराइड को 1 लीटर जल में घोला गया, यानी हमारा जल क्या होगा, विलायक होगा। तो 15 ग्राम पोटेशियम क्लोराइड क्या हो जाएगा, विलेय हो जाएगा। तो हम पहले विलेय के मोल की संख्या निकालेंगे और अगर विलयन का आयतन हमको लीटर में दे रखा तो अच्छी बात है, नहीं दिया तो उसको आप लीटर में चेंज करेंगे, फिर वहां से मोलरता का फार्मूला लगा के आसानी से इसको कर सकते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप लिखेंगे कि विलेय कौन है यहाँ पे, तो विलेय हमारा है विलेय, यानी कि हम यहाँ पे लिख सकते हैं के सी एल, के सी एल मतलब पोटेशियम क्लोराइड का ग्राम भार, ग्राम भार को स्मॉल डब्ल्यू से दिखाएंगे विलेय के लिए। ये हमारे को दे रखा है 15 ग्राम विलेय, मतलब पोटेशियम क्लोराइड का ग्राम भार 15 ग्राम है। अब क्योंकि मोल निकालना तो आपको अणुभार की जरूरत पड़ेगी, तो यहां पे लिख लेंगे आप विलेय का अणुभार, विलेय का अणुभार, और विलेय का अणुभार है तो स्मॉल एम से इसको लिखते हैं। अब विलेय का अणुभार, विलेय कौन था, के सी एल, अणुभार निकालेंगे, के जो है पोटेशियम होता है उनतालीस और सी एल का होता है पैंतीस दशमलव पाँच, तो टोटल 74.5 आ जाएगा, ठीक है ना। इसका अणुभार निकालेंगे कि पोटेशियम उनतालीस प्लस सेवेंटी, अ, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव यानी सेवेंटी फोर पॉइंट फाइव आ जाएगा। अब इसके अलावा हमारे को चाहिए विलेय के मोल की संख्या, विलेय के मोल की संख्या कितनी होती, तो विलेय के मोल की संख्या जब आप निकालेंगे तो विलेय का ग्राम भार बटे विलेय का अणुभार, ये भी फार्मूला मैंने भी आपको करवाया, ग्राम भार और बटे में इसका अणुभार।
देखिए ग्राम भार इसका दे रखा है पंद्रह ग्राम और बटे में इसका अणुभार कितना आ जाएगा, तो चौहत्तर दशमलव पाँच आ जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा, विलेय के मोल की संख्या हो जाएगी। इसके बाद हमारे को चाहिए होता है विलयन जो होता है उसका आयतन कितना दे रखा है, तो विलयन का आयतन, विलयन का आयतन दे रखा है एक लीटर और हमको फार्मूले में जो आयतन चाहिए होता है वो भी लीटर में ही चाहिए होता है, तो इसको चेंज नहीं करना है। अब सीधा फार्मूला लगाएंगे, इसलिए मोलरता हमको निकालना था, तो मोलरता बराबर होता है विलेय के मोल की संख्या और बटे में क्या होता है, विलयन का आयतन लीटर में, विलयन का आयतन लीटर में। देखिए अब सारा कुछ हमको डेटा दे रखा है। विलेय के मोल की संख्या अभी हमने निकाला पंद्रह बटे चौहत्तर दशमलव पाँच, पंद्रह बटे चौहत्तर दशमलव पाँच और विलयन का आयतन कितना है, एक हो जाएगा। तो विलयन का आयतन कितना हो जाएगा, एक, एक को मल्टीप्लाई कराएंगे वही आ जाएगा। तो सेम सीधा आपका आंसर यहाँ से आ जाएगा, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, ठीक। आंसर यहाँ से हमारा आएगा, जब आप इस चीज़ को सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर निकल के आएगा जीरो दशमलव दो जीरो मोल प्रति लीटर। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा कि जो विलयन की मोलरता होगी वो जीरो दशमलव दो जीरो मोल प्रति लीटर होगी। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन था, हमको दो चीज़ें पहचानना था, एक विलेय और एक विलायक। क्वेश्चन में दे रखा था पंद्रह ग्राम पोटेशियम क्लोराइड को एक लीटर जल में घोला गया, तो पोटेशियम क्लोराइड हमारा विलेय हो गया। तो विलेय के मोल की संख्या निकालने के लिए आपको ग्राम भार बटे अणुभार करना पड़ेगा। ग्राम भार क्वेश्चन में दे रखा पंद्रह ग्राम, अणुभार आप पोटेशियम क्लोराइड के साथ निकाल सकते हैं, पोटेशियम उनतालीस होता है और सी एल पैंतीस दशमलव पाँच, दोनों का ऐड करेंगे चौहत्तर दशमलव पाँच आ जाएगा। वहां से आप मोल की संख्या निकालोगे ग्राम भार बटे अणुभार, फिर विलयन का आयतन बटे में लीटर में चाहिए होता है। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व करेंगे तो जीरो दशमलव दो जीरो मोल प्रति लीटर हमारा आंसर होगा। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि मोललता की गणना कीजिए। अगला क्वेश्चन जो है वो हमसे पूछा गया है कि एक विलयन है जिसमें आपको मोललता की गणना करना है। देखिएगा इसमें दिया है कि विलयन की मोललता की गणना कीजिए, जबकि 440 ग्राम 440 ग्राम विलायक में 20 ग्राम NaOH घुला हो। अब इस बार हमारे पास दो कंडीशन है, मोललता निकालना है और कहा है 440 ग्राम विलयन में 20 ग्राम NaOH घुला है, ठीक ना, 440 ग्राम में 20 ग्राम। तो सिंपल सी बात है कि हमको विलेय और विलायक पहचानना होगा। तो 440 ज़्यादा है वो तो हमारा विलायक हो जाएगा, 20 ग्राम NaOH जो है वो हमारा विलेय होगा, क्योंकि अभी हमने आपको बताया विलेय हमेशा कम होता है विलायक से। तो जो 20 ग्राम NaOH है वो हमारा विलेय हो जाएगा। तो हम लिख सकते हैं कि सर विलेय का ग्राम भार हमको दे रखा है, विलेय का ग्राम भार। विलेय के ग्राम भार को स्मॉल डब्ल्यू से कितना ग्राम है? 20 ग्राम है। विलेय का ग्राम भार कितना? 20 ग्राम। अब साथ ही में विलेय का अणुभार भी निकाल लेते हैं। विलेय का अणुभार, और विलेय है कौन? तो सर सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्वेश्चन में दे रखा है NaOH विलेय है। अणुभार निकालेंगे कितना आ जाएगा? सोडियम का होता है 23, ऑक्सीजन होता है 16 और हाइड्रोजन होता है 1, सबको ऐड करेंगे तो 40 आ जाएगा। तो यहां से आप विलेय का अणुभार निकाल सकते हैं। साथ ही में हमको विलेय के मोल की आवश्यकता पड़ेगी। विलेय के मोल, तो विलेय के मोल क्या होता है? ग्राम भार और बटे में इसका अणुभार, ग्राम भार बटे अणुभार। सर ग्राम भार हमारे को दे रखा विलेय का 20 ग्राम और बटे में इसका अणुभार कितना दे रखा 40। तो 20 बटे 40 को आप काटेंगे तो यहां से आ जाएगा एक बटे दो, मतलब कि जीरो दशमलव पाँच आ जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद हमको चाहिए विलायक का जो भार है वो किलोग्राम में, विलायक का भार, भार दे कितना रखा है तो 440 ग्राम दे रखा है। अब इसको हमको चाहिए होता किलोग्राम में, तो ग्राम को किलोग्राम में बदलने के लिए हम 1000 से डिवाइड कर देंगे इसको, तो 440 बटे में 1000 ये किलोग्राम में आ जाएगा। अब सीधा सीधा मोललता हमसे पूछा उसने, तो विलयन की मोललता निकालेंगे। मोललता बराबर होता है विलेय के मोल की संख्या, विलेय के मोल की संख्या और विलयन का आयतन, सॉरी विलायक का भार केजी में, विलायक का भार किलोग्राम में, ठीक। अब देखेंगे विलेय के मोल की संख्या हमारे को मिला था जीरो दशमलव पाँच, विलेय के मोल की संख्या कितनी है? जीरो दशमलव पाँच, और जो विलायक का भार हमने निकाला किलोग्राम में वो है 440 और बटे में 1000। अब ये 1000 ऊपर चला जाएगा, आप इसको डिवाइड करोगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 1.14। जब आप 1000 को यहाँ पे ले जाओगे ऊपर तो यहाँ से जो हमारा आंसर निकल के आएगा वो आ जाएगा 1.14। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए ये कुछ बड़ा पैटर्न नहीं है, इसको आप कम जगह में भी कर सकते हैं, बस उसके लिए आपको प्रैक्टिस होना चाहिए। जैसे हम तुरंत क्वेश्चन पढ़ें और वहां से हमको विलेय और विलायक पता चल जाए, जो कम होता विलेय होता है, तो विलेय का ग्राम भार बटे अणुभार करके आप ये डायरेक्टली निकाल सकते थे, जीरो दशमलव पाँच आएगा। फिर फार्मूला लिखते और उसको 1000 से डिवाइड करा के विलायक के भार को किलोग्राम में बदल लेते और एक दशमलव एक चार हमारा आंसर हो जाता।
ठीक है ना। तो इस वीडियो में हम केवल आपको दो ही क्वेश्चन करवा रहे हैं। जो हमने मोल प्रभाज करवाया था उसका क्वेश्चन मैं आपको अगले वीडियो में प्रोवाइड करूंगा। तो वीडियो समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करेगा, साथ ही में आपको कमेंट करके बताना है कि वीडियो आपको कैसा लगा। ये चीज़ आप जरूर करिएगा कि वीडियो आपको अच्छा लगा, कैसा लगा, समझ में आ रहा है या नहीं, वो चीज़ आपको हमें ज़रूर बता देना है, ठीक, ठीक है ना। Thank you so much, जय हिंद।